आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तख बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान नमस्कार जानेंगे कि इस कारोबारी सब्ता क्रिशी फसलों का बजार किस तरह देखने मिल सकता है तो एडिबलल में सोयबीन से शुरू करते हैं हमने देखा कि सोयबीन में एक हलकी सी करेक्शन देखने मिली है 6800 के सथरों से लगपग 6450 के करीब जैनुरी वाइदा ने क्लोज दिया है ऐसा लगता है कि एक अप एंड डाउन मूवमेंट हमें कुछ समय और देखने मिल सकते हैं याने एक दाइरे में बजार रहेगा जो दाइरा 6200 से लेकर 6800 का हो सकता है अगले हफ़ते में शुरुआती दौर में हो सकता है हम 6300 के करीब प्राइजिस को जाता हुआ देखे लेकिन उन सरों से दुबारा उचाल देकर जो लोज हो सकता है 6600, 6700 तक हमें देखने मिले तो ये जो दाइरा है ये ब्रॉटली 6200 से 6800 तक का होगा ऐसा मेरा मानना है और आने वाले दो से तीन हफ़ते इसी दाइरे में अप्राइजिस टेट कर सकती है जिसके बाद हमें दुबारा 7000 के उपर के स्थर जो हैं वो देखने मिल सकते हैं तो लंबी अबदी में अभी भी मेरा मानना है कि स्वैबिन में तेजी है लेकिन शॉट टर्ब बेसिस ऐसा लगता है कि एक रेंजबॉर्ण मूवमेंट हमें देखने मिल सकती है वही हमने CPO, Refined Soil दोनों में ही हलकी सी गिरावट के साथ क्लोज होते हुए देखा Refined Soil करीबन 1200 के आसपास और CPO 1100 के करीब क्लोज दिया है प्राइज ने लेकिन यहां से आगे चलते हुए इमिजेट डाउनसाइड थोड़ा लिमिटेट लगता है 1185 के आसपास Refined Soil का एक अच्छा सपोर्ट है वहां से एक bounce back देने की संभावना है 1215 से 1220 तक के बीच वहीं CPO में 1080 जो पिछले एक मैने से hold कर रहा है वो मुझे लगता है hold कर जाएगा और upside में दुबारा हमें आने वाले दो हफतों में करीबन 1130 के स्थर देखने मिल सकते हैं अब ही अगर हम मसाला complex ही बात करें तो हमने खास करके दिन्या में एक तेजी के साथ close होते हुए देखा है 8600 के बाव पर January वायदा और ऐसा लगता है कि 8400 से 8300 का एक important support है जब तक ये band hold कर पा रहा है हमें दुबारा 9000 के उपर किस तर देखने मिलेंगे तो short term basis 8500 से 8400 के पीच अगर कोई dip आती है तो 8300 के नीचे के stop लेकर buy किया जा सकता है और 9000 के करीब के short to medium term target लिए जा सकते हैं वहीं जीरा January वायदा में 16100 की करीख भी closing है important support 15600 से 15700 के बीच आता है तो यदि 16000 के नीचे भी दाम मिलते हैं तो वहाँ पर buying position बनाई जा सकते हैं कुछ समय के लिए मुझे लगता है कि 15600 से 16500 तक का एक दायरा होगा तो immediate तोर पे अगर हम 16000 के नीचे दाम देखने हैं तो वहाँ से दुबारा 16500 तक जाने की संभाबना है longer term basis ऐसा लगता है कि 17000 के जो लेवल हैं दुबारा देखने मिलेंगे लेकिन उसमें हो सकता है तीन से चार उफतों का एक period हमें consolidation का देखने मिले जिसके बाद यह सर देखने मिल सकते हैं upside में वहीं guar complex में हमने देखा कि जनवरी वाइदय में जो guar seed है वो 5800 के उपर का close देने में कामयाब होगा वहीं guar gum में 10,350 के करीपी closing आई है तो ऐसा लगता है कि जो 5600 के recent lows हैं वो बजार hold कर चुका है और एक short covering move बनती है जो 6200 तक guar seed को near term याने next 2 हफतों में लेके जा सकती है वहीं पर guar gum में मुझे लगता है कि हमने 9520 तरवी देखें और एक short covering move बनती है जो इसे करीपन 10800 से 11000 तक लेके जा सकती है तो immediate तो पर guar gum guar seed में buying का recommendation होगा वहीं कैस्चर में हमने देखा एक दायरे में कारोबार हुआ है 6400 के करीपी closing आई है कैस्चर सीड जैन्वरी वाइदा 6250 के उपर अब भी positive लग रहा है positionally 6000 का एक important support है उसके उपर अब भी तेजी के आसार है हाला कि short term basis याने 2-3 हफतों के लिए ऐसा लगता है कि 6200-6800 का एक दायरा होगा क्योंकि हम दायरे की initialist दरों के आसपास है तो यहां से खरीदारी का माहूल बन सकता है और अगले हफते के लिए हो सकता है हमें 6600 दक के दाम मिलें और आने वाले 2-3 हफतों में 6800 के आसपास के level मिल सकता है वहीं बेनोगा खल या cotton seed oil cake में 2700 के उपर की closing भी है जन्वरी वायदान है और ऐसा लगता है कि 2800 के उपर के इस तर हमें जल्दी देखने मिलेंगे तो 2650 से 2670 के करीब अगर पताम मिलते हैं तो वहाँ पर बाइंग पोजिशन बनाई जा सकते है upside में 2820 और उसके बाद लगवग 2900 के level भी देखने मिल सकते हैं M6 cotton में 30,000 के करीब से recovery देखने मिली है 31,200 के करीब close दिया है ऐसा लगता है कि एक हलके से dip शुरुवाती दौर में देखने मिल सकती है 3800 से 3900 तक वहाँ पर बाइंग की सला होगी और upside में ऐसा लगता है कि 31,800 से 32,000 तक के सतर जो है वो दुबारा देखने मिलेंगे आने वाले एक हफते से 10 दिन के अंदर तो M6 cotton में भी dip पे बाइंग की सला होगी तो यह थाक जाज़ा आने वाले हफते है और short term medium term basis एगदी commodities में क्यार जान जान जा सकता है आने वाद झाला जब जाद झाल जान झाला कर 스타 के बात झाला का सब्सक्त में झाल झाल